कि बनारस की सुबह अनुपम अवध की शाम लाए हैं, मोहब्बत का खजाना हम तुम्हारे नाम लाए हैं, और रगों में रक्त भारत का यहाँ सबके ही बहता है, सुनाने हम सभी को देश का पैगाम लाए हैं। और बात को आगे बढ़ाते हैं। कुछ लोग देर से आ रहे हैं जो उन्होंने भारतीय परंपरा का निर्वाह किया है, उसके लिए हम उनका विशेष अभिनंदन स्वागत करते हैं, क्योंकि वो लोग समझदार लोग हैं, वो जानते हैं 9/11 को वही लोग सुरक्षित बचे थे जो देर से पहुंचे थे। कि सूखी मिट्टी से कोई भी मूरत ना कभी बन पाएगी, जब हवा चलेगी ये मिट्टी खुद अपनी धूल उड़ाएगी, इसलिए सजल बादल बनकर बौछार के छींटे देता चल, ये दुनिया सूखी मिट्टी है तू प्यार के छींटे देता चल। हिंदी संस्कृत की बेटी ये नित नित नई नवेली है, हिंदी संस्कृत की तनया, तनया बेटी को कहते हैं, हिंदी संस्कृत की तनया ये नित नित नई नवेली है, गुजराती कन्नड़ कश्मीरी या बोली बुंदेली है, तमिल मराठी बंगला उर्दू पंजाबी अलबेली है, हिंदुस्तानी हर भाषा हिंदी की सखी सहेली है। नमस्कार, सभी का अभिनंदन करते हैं। मुझे आश्चर्य इस बात का है कि मैं माइक पर आ गया और एक भी ताली नहीं बजी। मुझे डाउट हुआ कि मैं KAVI SAMMELAN में ही आया हूं या कहीं और तो नहीं आ गया। तो इसलिए ये जो शाम जो है ठहाकों की शाम है, कविता की शाम है, हिंदी की शाम है, आप सबकी उपस्थिति यहाँ पर है। तो आप एक्सपोर्ट क्वालिटी के श्रोता हैं, एनआरआई नहीं, मैं आपको एमआरआई कहता हूँ। आप सोचेंगे एमआरआई का क्या मतलब होता है, मेरी परिभाषा एमआरआई की कुछ यूं है, मोस्ट रिलायबल इंडियंस। अभी भी मैं देख रहा हूं कुछ लोगों के हाथ नहीं खुले, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं हो तो एक बार हाथ उठा के ताली बजा के आप बताइएगा। बनारस की सुबह अनुपम अवध की शाम लाए हैं, क्या लाए हैं कि बनारस की सुबह अनुपम अवध की शाम लाए हैं, मोहब्बत का खजाना हम तुम्हारे नाम लाए हैं, और रगों में रक्त भारत का यहाँ सबके ही बहता है, सुनाने हम सभी को देश का पैगाम लाए हैं, सुनाने हम सभी को देश का। मुझे बड़ा अच्छा लगा, सुखद आश्चर्य कि माइक सिस्टम जो है सरदार जी के हाथ में है। देश का भी संचालन बहुत दिनों तक सरदार जी ने किया और यहाँ पर भी कई गुरु सिख भाई बैठे हुए हैं, उनकी पगड़ी को सजदा करता हूँ और बधाई देना चाहता हूँ गुरु गोविंद सिंह जी की 350वीं जयंती प्रकाश पर्व के रूप में देश और विदेश में पूरी दुनिया में मनाई जा रही है। मैं चाहता हूं पूरा सदन एक बार उसके लिए जोरदार तालियां बजा के अभिनंदन करें। चार पंक्तियां वहीं से बात शुरू करना चाहते हैं। शक्ति और भक्ति की परंपरा के वाहक गुरु गोविंद सिंह गुरुओं की बलिदानी परंपरा के प्रतीक यहां पर बैठे हुए हैं। संख्या की हमें कोई चिंता नहीं है क्योंकि एक एक सरदार जी सवा लाख के बराबर होते हैं।
चार पंक्तियां उनको देते हुए बात शुरू करना चाहता हूं कि पंच प्यारे और बंदा बैरागी की शहादत गुरु ग्रंथ साहिब की बानी को नमन है। कि पंच प्यारे और बंदा बैरागी की शहादत गुरु ग्रंथ साहिब की बानी को नमन है। और कंधार की रणभूमि में जो देश हित लड़े नौजवान बेटों की जवानी को नमन है। और सर हिंद की दीवारों में जो जिंदा चिने गए उन शूर पुत्रों की निशानी को नमन है। और एक को लड़ाऊं सवा लाख से तो उद्घोष गुरु जी की पावन कहानी को नमन है। गोविंद की पावन कहानी को नमन है। गोविंद की पावन कहानी को नमन है। कोई भी सभ्यता संस्कृति हो, कोई राष्ट्र हो, बिना शक्ति और भक्ति के सुरक्षित नहीं रह सकता, इसलिए मैं उनकी पगड़ी को सजदा करता हूं और बात को आगे बढ़ाते हैं। कुछ लोग देर से आ रहे हैं, जो उन्होंने भारतीय परंपरा का निर्वाह किया है, उसके लिए हम उनका विशेष अभिनंदन स्वागत करते हैं, क्योंकि वो लोग समझदार लोग हैं, वो जानते हैं नाइन इलेवन को वही लोग सुरक्षित बचे थे जो देर से पहुंचे थे। हमारे डॉक्टर सुनील जोगी देश के बड़े हास्य कवि हैं। वो कहते हैं गजेंद्र भाई जब तक घर नहीं जाता हूं घरवाली खाना नहीं खाती है, देर से आने जाने की परंपरा, जब तक घर नहीं जाता हूं घरवाली खाना नहीं खाती है। मैंने कहा बहुत सौभाग्यशाली है, ऐसी पत्नी आजकल मिलती कहाँ है। बोले ये बात नहीं, अगर जाता हूं बनाता हूं तो खाती है। तो जो देर से आ रहे हैं उनका स्वागत। बाबूजी शमशेर जी हमारे बीच में हैं, तिरासी साल की आयु में जो हिंदी और संस्कृति की सेवा में यहाँ पर लगे हुए हैं, उनका मैं विशेष अभिनंदन करता हूं, वंदन करता हूं। राज गुप्ता जी हैं, विंध्येश्वरी जी हैं और सभी यहाँ पर विशेष धर्मपाल जी जो इस पूरे संयोजन में इन्वॉल्व हैं, हमारे प्रदीप टंडन जी हैं। एक बार मैं चाहता हूं सभी का जो हिंदी समिति के या और भी किसी हिंदी के कार्य में, संस्कृति के कार्य में लगे हुए हैं, क्योंकि कुंवर बेचैन जी ने कहा है कि सूखी मिट्टी से कोई भी मूरत ना कभी बन पाएगी। ये जो, अ, सारे विषय हैं ये भावना के विषय हैं, प्रेम के विषय हैं कि सूखी मिट्टी से कोई भी मूरत ना कभी बन पाएगी, जब हवा चलेगी ये मिट्टी खत-, खुद अपनी धूल उड़ाएगी, इसलिए सजल बादल बनकर बौछार के छींटे देता चल, ये दुनिया सूखी मिट्टी है तू प्यार के छींटे देता चल, ये दुनिया सूखी मिट्टी है तू प्यार के छींटे देता चल। तो कहीं ये हिंदी जो है संवेदनाओं की बात करती है, भावनाओं की बात, कहीं हृदय की बात करती है। रसों छंदों अलंकारों का सुरभित गान है हिंदी, रसों छंदों अलंकारों का सुरभित गान है हिंदी, सनातन प्रेम संस्कारों का एक वरदान है हिंदी, और वही जो विश्व के आंगन में ये हिंदी की पुरबाई, लगा हिंदोस्तां का एक विजय अभियान है हिंदी, लगा हिंदोस्तां का। बाकी सभी भाषा भाषी लोग यहाँ पर होंगे। जैसा मैंने कहा प्रवासी भारतीयों के बीच में हम जब जाते हैं तो हर देश के अनेक क्षेत्रों से अनेक भाषा भाषी क्षेत्रों के लोग यहाँ पर मिलते हैं। हम हिंदी के बेटे हैं, ये सच है, लेकिन बाकी सभी भाषाएं हमारी मौसी की तरह हैं, हम सभी का सम्मान करते हैं। चार पंक्तियां देना चाहता हूं कि हिंदी संस्कृत की बेटी ये नित नित नई नवेली है। थोड़ा खुल के उल्लास उमंग के साथ बैठिएगा। आइए सर, स्वागत है आपका।
जी, आप नहीं समझ पाएंगे क्यों हंस रहे हैं। तो मैं जो भी देर से आ रहे हैं उनका स्वागत करता रहूंगा। तो हिंदी संस्कृत की बेटी ये नित नित नई नवेली है। हिंदी संस्कृत की तनया, तनया बेटी को कहते हैं, हिंदी संस्कृत की तनया ये नित नित नई नवेली है। गुजराती कन्नड़ कश्मीरी या बोली बुंदेली है, तमिल मराठी बंगला उर्दू पंजाबी अलबेली है। हिंदुस्तानी हर भाषा हिंदी की सखी सहेली है, हिंदुस्तानी हर भाषा हिंदी की सखी सहेली है। आप सबकी उपस्थिति को प्रणाम करता हूँ और मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ कि कवियों को, अ, तालियां बहुत अच्छी लगती हैं। बात समझ में आए तब भी ठीक है, नहीं भी समझ में आए तो ताली जरूर बजाना ताकि पड़ोसी को पता नहीं लगे आपको समझ में नहीं आ रहा है। अपनी इज्जत अपने हाथ में है। और वैसे भी कवियों को ये वरदान प्राप्त है, जो कवियों की कविताओं पे ताली नहीं बजाते हैं उनको हो सकता है अगले जन्म में घर घर जाके ढोलक के साथ में बजानी पड़े। तो इसलिए एक बार जोरदार ताली बजाइएगा, हम कार्यक्रम को आरंभ करना चाहते हैं। आप सभी बुद्धिजीवी लोग हैं, जैसे मैंने कहा बुद्धिजीवी दो प्रकार के होते हैं, एक तो आप जैसे होते ही हैं, एक वो होते हैं जो फोटो स्टेट की दुकान पे जाते हैं, फोटो स्टेट कराते हैं, फिर ओरिजिनल से स्पेलिंग चेक करते हैं कुछ गलत तो नहीं हो गया। <laughs> तो मैं ऐसा मानता हूं आप दूसरे प्रकार वाले बुद्धिजीवी नहीं हैं। तो आप सभी आइए सर, स्वागत है आपका भी। अच्छा, आप कैमरे वाले हैं, आपको तो विशेष प्रणाम करता हूं। इनको तो दूर से प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि बड़ा होकर वही व्यक्ति फोटोग्राफर बनता है जिसको बचपन में इधर उधर ताक झांक करने की आदत होती है। <laughs> एक पहुंच गया था हमारे जोगी जी फोटोग्राफर की दुकान में पहुंचे कि भैया पासपोर्ट का ऐसा फोटो खींच दे जिसमें जूते भी आ जाएं और सर भी आ जाए। तो फोटोग्राफर इंटेलिजेंट था, बोला भाई साहब जूते निकाल के सर पर रखो, दोनों ही आ जाएंगे। <laughs> तो बहुत अच्छा लग रहा है। सुदीप भोला जी जबलपुर से हमारे बीच में संस्कार धानी से पहली बार अमेरिका की यात्रा पर हैं, इसलिए वो अतिरिक्त प्यार और सम्मान के अधिकारी हैं। चश्मा वश्मा लगा रखा है। मैंने कि पहले तो चश्मा नहीं लगाते थे भाई साहब, कोई बड़ी संकट का विषय हो गया है जब से चश्मा लगाया है। लड़कियां मेरी ओर देखती नहीं है, मैंने उनको उतार के फेंक दो, बोले फिर लड़कियां नहीं दिखती हैं। तो संकट कहीं से भी गहरा सकता है। डॉक्टर सुनील जोगी जी की पांचवी यात्रा है और मैं पंद्रहवीं बार आपको परेशान करने के लिए यहां उपस्थित हुआ हूं। तो एक बार सबके लिए आप ताली बजा दीजिएगा, कार्यक्रम को आरंभ करना चाहते हैं। फकत दिल ही नहीं आओ मिलाकर हाथ चलना है, फकत दिल ही नहीं आओ मिलाकर हाथ चलना है, हमें लेकर तुम्हारे प्यार की सौगात चलना है। और कहां तक ले चलोगे इस सफर को तय करो खुद ही, जहां तक भी चलोगे अब तुम्हारे साथ चलना है, जहां तक भी चलोगे अब तुम्हारे साथ चलना है। आइए, बहुत नहीं, कोई बात नहीं, आइए सर, स्वागत है आपका विशेष। आप क्या तलाश रहे हैं, जब पुरुषों में बैठना तो कहीं भी बैठ जाएं। आइए, धीरे धीरे समझ में आएगी। कभी कभी चौक अगर कमजोर होती है तो ट्यूबलाइट की तरह धीरे धीरे जलती है, लेकिन आपकी चौक तो बहुत स्पेशल है, हम जानते हैं। सर स्वागत, बहुत अच्छा, स्वागतम, वेलकम। तो कार्यक्रम को आरंभ करना चाहते हैं। मैं बताना चाहता हूं, ताली आली बजाना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, बाबा रामदेव जी कहते हैं, और सभी सबसे बढ़िया एक्यूप्रेशर होता है। आप कहने की जरूरत नहीं है, आप जानते ही हैं। बहुत सारे लोग पार्कों में जाके बजाते हैं ताली। यहाँ तो आप, हमारे पास कोई तबला हारमोनियम तो कुछ होता नहीं है, बस केवल भावनाएं होती हैं, शब्द होते हैं, कविताएं होती हैं, गीत होते हैं और आपकी प्रतिक्रिया होती है। तो वो प्रतिक्रिया सही ढंग से हम तक पहुंचती रहे तो हमको भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा। वैसे बहुत सारे टीवी चैनल आप देखते हैं, आजकल टीवी चैनलों पर बहुत सारे बाबा नजर आते हैं। एक बाबा तो कृपा बरसाते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, नहीं आप समझ जाएंगे, निर्मल बाबा की बात कर रहा हूं। पहुंच गया बाबा के दरबार में, बाबा बड़ा परेशान हूं। बोले क्या हुआ बच्चा? बोले घर वाले छोड़ के चले गए। बोले क्यों छोड़ के चले गए बाबा? नौकरी नहीं है। बोले बिजनेस कर लो बाबा, वो भी ठप। तो बाबा ने पूछा अच्छा KAVI SAMMELAN में जाते हो? बोले जाता हूँ। कविता सुनते हो? बोले जी सुनता हूँ। ताली बजाते हो? बोले बाबा ताली तो नहीं बजाते। बोले कृपा वहीं अटकी हुई है। तो कृपा आती रहे, इसलिए मैं चाहता हूं कि आपके कभी-कभी कृपा गलत डायरेक्शन में जाती है। यहाँ शादीशुदा लोग बहुत आ रहे हैं, मैं देख रहा हूं बहुत सारे भाई साहब जब भाभी जी के साथ आए हैं या आंटी के साथ आए हैं, पहले उधर देखते हैं भाभी जी की तरफ, तब हंसते ताली बजाते हैं। <laughs>